Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपके साथ जशन की वीडियो शेयर कर रही हूँ, ट्विन ब्रेडेड बन की वीडियो शेयर कर रही हूँ। बहुत ही सुंदर मैंने बन बनाए हैं। तो गाइस होप आपको जशन की वीडियो अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए गाइस बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो गाइस जशन के मैंने आ, सारे टेंगल्स को अच्छी तरह से रिमूव कर दिया है क्योंकि उसके बालों में इतने ज़्यादा टेंगल्स थे, बालों पर ऑयलिंग की हुई है अच्छी तरह से, तो बालों में टेंगल्स बहुत ज़्यादा थे। सबसे पहले मैंने ऑफ कैमरा सारे टेंगल्स को रिमूव कर दिया। अब मैंने सेंटर पार्टीशन किया है क्योंकि मुझे ट्विन बन बनाने हैं, ट्विन ब्रेडेड बन। तो आप उसके बाल देख सकते हैं कि बालों में ऑयलिंग हुई हुई है। सबसे पहले मैंने सेंटर पार्टीशन किया है। सेंटर पार्टीशन करके अब मैंने एक रबड़ बैंड का यूज़ किया है। रबड़ बैंड डाल के ना मैंने इस तरह से पॉनीटेल बना दी है। इसके बाद मुझे ब्रेड बनानी है। ब्रेड बनाकर बन बनाए हैं। बड़ा क्यूट सा हेयर स्टाइल है। आप अपने बच्चों के, छोटे बच्चों के इस तरह से हेयर स्टाइल कर सकते हैं। बड़ा प्यारा लगता है ये वाला हेयर स्टाइल। जशन के बालों पर मैंने अच्छी तरह से ऑयलिंग की है क्योंकि बिना ऑयलिंग के ना कोई भी ब्रेड बनानी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाती है। उसके बाद लंबे हैं तो बालों में टेंगल्स इतने ज़्यादा होते हैं कि विदाउट ऑयलिंग तो मैं कोई भी हेयर स्टाइल कर ही नहीं सकती हूँ। उसके बालों में कॉम्बिंग ही नहीं होती है। इसीलिए सबसे पहले मैंने उसके बालों में से सारे टेंगल्स को रिमूव किया है। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल सिंगल ब्रेड बना रही हूँ मैं। बड़ी सुंदर उसके बालों में ब्रेड बनती हैं क्योंकि ना उसके बाल एक तो ऑयल बहुत ज़्यादा लगा होता है और उसके बाल लंबे इतने हैं कि एक ब्रेड बनाने में इतना ज़्यादा टाइम लगता है। इतनी लंबी लंबी उसकी ब्रेड बनती हैं। बड़ा क्यूट सा ये हेयर स्टाइल है। बन बड़े ज़्यादा सुंदर लग रहे थे और इतने बड़े बड़े उसके बन हुए थे। उसके बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग ना मतलब बन बहुत ज़्यादा बड़े थे। और बालों में ऑयल, अभी तो मैंने बालों में ऑयलिंग की है जिस वजह से बाल टिक गए हैं। अगर यही मैं बिल्कुल उसके ड्राई सूखे बालों में बन बनाती ना तो फिर तो पता नहीं इतना बड़ा उसके बन बन जाना था। ऑयलिंग करने की वजह से बाल थोड़े सेट हो गए हैं उसके। तो देखिए इस तरह से मैंने उसकी ब्रेड बनाई है। देखिए कितनी लंबी उसकी ब्रेड है। जशन के बाल तो दिन बर दिन और ज़्यादा लंबे हो रहे हैं। बहुत जल्दी उसके बालों की लेंथ इंक्रीज़ हो रही है क्योंकि आप सबको पता है मैं आयूर शैम्पू उसके बालों पर यूज़ करती हूँ, मस्टर्ड ऑयल से ऑयलिंग करती हूँ या फिर पैराशूट हेयर ऑयल से। ये सारी चीज़ें उससे बड़ी अच्छी तरह से सूट कर गई हैं। वैसे भी उसके मतलब ग्रोथ बहुत ज़्यादा अच्छी है बालों की। देखिए इस तरह से ब्रेड बनाकर ना मैंने बन बनाया है। बन मैंने मतलब ब्रेड को इस तरह से फोल्ड किया है।
तो देखिए बन कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। जो मैंने रबड़ बैंड डाला था ना, वो बिल्कुल छिप गया है रबड़ बैंड। बड़ा ही प्यारा उसके बन बना था। जो छोटे बच्चे हैं ना, उन पर ये वाला हेयर स्टाइल इतना ज़्यादा क्यूट लगता है ना, इतना प्यारा लगता है। तो जिस तरह से मैंने इस साइड बन बनाया है, इसी तरह से अब मुझे दूसरी साइड भी बन बनाना है। सबसे पहले मैंने रबड़ बैंड डाल के पॉनीटेल कर लेनी है, बालों को अच्छी तरह से सिक्योर कर लेना है। तीन फोल्ड मैंने किए हैं क्योंकि बाल काफ़ी ज़्यादा हैवी हैं, उसके बालों में तो कोई रबड़ बैंड आता ही नहीं है। अच्छी तरह से ऑयलिंग करने के बाद थोड़े बाल सेट हो जाते हैं तो फिर मैं रबड़ बैंड उसे वेयर करती हूँ। वैसे रूटीन में जशन जूड़ा करके ही रखता है, कभी भी घर पर या बाहर हमने कभी भी उसके बालों पर हेयर स्टाइल नहीं किया है, हमेशा जूड़ा करके रखता है वो। तो देखिए सेम वैसे ही मैंने इस साइड पहले रबड़ बैंड डाला है, फिर मैंने ब्रेड बनाई है। मस्टर्ड ऑयल से मैंने ऑयलिंग की थी जशन के बालों पर। अब जैसे विंटर स्टार्ट हो रहे हैं तो अब मतलब उसके बालों में ऑयल थोड़ा ज़्यादा मैं लगाती हूँ। गर्मियों में स्वेटिंग की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो जाती है, इसीलिए मैं ऑयल कम लगाती थी, बट अब मैं उसके बालों पर अच्छी तरह से ऑयल लगाती हूँ। बाल उसके इतने ज़्यादा सुंदर हैं, इतने लंबे बाल हैं। तो देखिए ये वाली ब्रेड भी मैंने इसी तरह से बना ली है। बन देखिए उसके इतने सुंदर लग रहे थे ना, इतनी लंबी ब्रेड उसकी होती है कि बनाने में ही कितना टाइम लग जाता है। अगर आपके घर में कोई छोटा बच्चा है तो आप उसके इस तरह से ट्विन बन बनाइए, बड़े प्यारे बड़े क्यूट लगेंगे। ब्रेड्स देखिए गाइस, यही किसी लड़की के बाल इतने लंबे हो ना तो इतनी प्यारी उसकी ब्रेड्स हों, इतने प्यारे प्यारे उसके बालों पर हेयर स्टाइल हो। बट जशन को आप सबको पता है कि मैं जूड़ा करके रखती हूँ। तो देखिए इसी तरह से मैंने वो सेकंड वाला बन भी बना लिया है, ट्विन बन मैंने बनाए हैं। बहुत आसान है ये बन बनाने। होप गाइज़ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए गाइज़ अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए थैंक यू, बाय।